हाँ जी, बिल्कुल सही पकड़े हैं आप कि काउंसलिंग के दौरान बहुत सारी गलतियां करते हो तुम। छोटी छोटी मिस्टेक करने की वजह से तुम अपने काउंसलिंग प्रोसीजर को बहुत कॉम्प्लेक्स कर लेते हो और तुम्हारे हाथ से कई बार कॉलेज चला जाता है। बहुत बार मैंने बच्चों को देखा है कि गलत काउंसलिंग की वजह से अपने हाथ से कॉलेज भी खो देते हैं, जबकि कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं था, उन्हें थोड़ा पेशेंस रखना था, इरिटेट नहीं होना था, अपने डॉक्यूमेंट प्रॉपरली प्रिपेयर करने थे। तो मैं कुछ पॉइंट्स पे बात करूंगा जो तुम कॉमनली मिस्टेक करते हो और क्या नहीं करना ये भी बताऊंगा। अब एक एक करके मैं डिस्कस करता हूं। कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हुए। एक तो भैया ब्राउशर, इसको तो तुम इज्जत नहीं देते हो। ये ब्राउशर तुम्हारे लिए बिल्कुल ऐसी है जैसे तुम नया टीवी खरीद के लाओ या कोई नया फ्रिज या कूलर या कोई भी नहीं, चाहे नया मोबाइल लेके आओ, उसके साथ में एक पॉकेट मिलती है, एक ब्राउशर उसके साथ भी मिलता है, उसे तुम बिल्कुल इग्नोर मार देते हो। आज तक शायद ही तुम्हें उसको खोल के उसको पढ़ाओ, बट उसमें भी उस मोबाइल से रिलेटेड हर चीज लिखी होती, जो भी आप सामान लाते हो उससे रिलेटेड हर चीज इंफॉर्मेशन लिखी होती, जिसे तुम बिल्कुल इग्नोर कर देते हो, बिल्कुल इस ब्राउशर को इग्नोर कर देते हो। बस ये सबसे बड़ी गलती तुम्हारी यही। और इसको इग्नोर करने की वजह से तुम बाकी वेबसाइटों पे भटकते रहते हो, बाकी एजेंट्स को पैसा देते हो, बाकी ब्रोकर्स को पैसा देते हो। ऐसा नहीं है इसमें बहुत कुछ कठिन लिखा होता है, सारी इंफॉर्मेशन कंप्लीट लिखी होती है। मैं भी यहीं से बताता हूं, फिर बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर ये कैसे होगा वो कैसे होगा, मैं यहीं से पढ़ के बताता हूं, मेरे पास कहीं से कोई और इंफॉर्मेशन थोड़ा ना कि एमसीसी मेरे फूफा बैठे हुए हैं कि वो मेरे को बताते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है मुन्ना। तो आपको कंप्लीट ब्राउशर सही से पढ़ना है, वहां पे सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, कहीं और जाने की जरूरत नहीं, जो भी आप काउंसलिंग करा रहे हो। ठीक, तो पहला तो ये, इसे इग्नोर मत करो बच्चे। फिर दूसरा देखो, इग्नोर थिंक करते हो लेजीनेस की वजह से, अनडिसिप्लिन की वजह से। आपको पता है कि एमसीसी की वेबसाइट पे काउंसलिंग होनी, तो उसे प्रॉपरली विजिट करते रहो, हर इंफॉर्मेशन को प्रॉपरली पढ़ो। नहीं पढ़ते हो क्या करोगे, यूट्यूब खोल के देखोगे कि इंफॉर्मेशन सही आई नहीं आई, आप वेबसाइट खोल के देखोगे। ये नहीं है कि उसकी वेबसाइट जो दे रखी है उस ओरिजिनल वेबसाइट पे जाओ। लोगों से सुनते हो कि उन्होंने बोला, उन्होंने बोला, चा, चाचा जी के, मौसा जी के बेटे के, दादाजी के, नाना जी के, कुछ किसी दूर के स्तर उन्होंने बोला सा। अरे क्या करना उनसे, जब काउंसलिंग अथॉरिटी तुमको वेबसाइट दे रही है और टाइम टू टाइम वहीं पे अपडेट कर रही, तो आप इधर उधर चीजों पे ना डिपेंड करें, ठीक है नहीं, आप और परेशान होंगे। फिर works depends on agents tots on, works depend on का मतलब ये कि तुम्हारा ज्यादातर काम इनके थ्रू तुम करा रहे हो, एजेंट्स के थ्रू या फिर टॉट्स के थ्रू बच्चे। अरे इनको सिर्फ पैसे से मतलब है बच्चे, बहुत कम जेन्युइन एजेंट या टॉट्स हैं साहब, ज्यादातर लोग सिर्फ आपसे पैसा वसूलना चाहते हैं। उनको पता है कि आप डरे हुए हो, आप कॉलेज ढूंढ रहे हो, वो तुम्हें एक सपना बेचेंगे और वो तुम सपना खरीदने की वजह में इनको पैसे दे बैठोगे। वो बोलेंगे तुमको मैं बीएमएस की सीट दिला दूंगा, तुम्हें एमबीएस की सीट दिला दूंगा, सस्ता प्राइवेट दिला दूंगा। नहीं, कहीं नहीं मिलता। जो कुछ होता है काउंसलिंग प्रोसेस के थ्रू ही होता है। ये भी बस यही काउंसलिंग प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं जो तुम नहीं करना चाह रहे हो अपने लेजीनेस की वजह से।
तो इसका ये फायदा उठाते हैं और बल्कि तुम्हारा नुकसान करा कर देते हैं। क्यों नुकसान करा देते हैं? क्योंकि इनको कोई फायदा नहीं होने वाला। मतलब दो लोग इनके पास आए, इनको पता है कि ये एक सीट है, दोनों में से किसी को भी मिल सकती है, एक ही सीट है, तो जिसने ज्यादा पैसे दिए होंगे उसका काम ये लोग करके उसको सीट अवेलेबल करा देंगे, तुमको नहीं अवेलेबल करा पाएंगे। हो सकता तुम खुद से करते तो शायद उससे पहले ले आते। बात समझने वाली। इस वजह से आप इन पे ज्यादा डिपेंड ना रहे, थोड़ा खुद पे भरोसा रखें। फिर आप लास्ट टाइम पे panic हो जाते हो और इसी panic का ही लोग फायदा उठाते हैं। आप परेशान हो जाते हो documents बनवाते बनवाते, आप परेशान हो जाते हो वेबसाइट विजिट करते करते, आप परेशान हो जाते हो कॉलेज ढूंढते ढूंढते कौन सा कॉलेज लेना है कौन सा नहीं, आप परेशान हो जाते हो लोगों से पूछते पूछते, और इसी परेशानी का ये लोग फायदा उठाते हैं। इनको पता है कि हमें कैसे इसे मॉल्ट करना है और उसका पैसा वसूलते हैं, आप और ज्यादा परेशान होते हो। फिर फिर आप परेशान हुए यानी कि आपने पेशेंस लूज किया और इरिटेट होने लगते हो। अब इन सब चीजों की वजह से तुम इरिटेट होते हो और तुम्हारे हाथ से कॉलेज खो जाता है। और ये सबसे ज्यादा दिक्कत उसके साथ जो बच्चा बॉर्डर लॉन पे, जिसके मार्क्स 620, 30 या फिर 610 आ रहे हैं और वो इसी साल कॉलेज लेना चाहता, तो सबसे ज्यादा इन चीजों से उसे गुजरना पड़ेगा। ठीक है साहब। और दूसरा, फेक वेबसाइट पे डिपेंड मत करो। आप क्या करते हो साहब, आपको यूपी काउंसलिंग करानी, आप यूपी काउंसलिंग 2024 लिखते हो, जो दिखता है आप उसी पे मान लेते हो, भरोसा कर लेते हो। बहुत सारी फेक वेबसाइट है, पहले ये श्योर कर लो कि वो वेबसाइट ओरिजिनल हो। वेबसाइट के इंटरफेस से ही काफी हद तक पता चल जाता है, उसके नीचे सारी इंफॉर्मेशन दे रखी होती है, आप पढ़ो उसके बारे में। अबाउट अस लिखा होता है, होम पेज होता है, उस पर जाके इस पहले चेक कर लो कि ये वेबसाइट रियल होनी चाहिए, सही होनी चाहिए, तभी उस पर भरोसा करें। फेक वेबसाइट पे मत जाएं, वरना आपका नुकसान ज्यादा होगा। तो बच्चे ये common mistake है जो बहुत ज्यादा तुम करते हो, ठीक है, इन्हें नहीं करना। तो करना क्या है सब, ये देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं पहले बता चुका हूं बच्चे, ब्राउज़र कंप्लीट पढ़ो, सही से पढ़ो। मुझे पता है उसमें बहुत सारी पेजेस हैं, लेकिन कोई जरूरी नहीं कि तुम पूरा पेज पढ़ने की जरूरत पड़ी, तुम्हें एक आइडिया लग जाएगा कि अच्छा यहाँ पे ये वाली बात लिखी हुई, यहाँ पे ये वाली बात लिखी हुई, यहाँ पे ये वाली बात लिखी हुई। एक जगह होता कॉलेज की लिस्ट दे रखी हो, जैसे मान लो कि एक एससी कैटेगरी के बारे में दे रखा है कि यहाँ पे इतना इतना रिजर्वेशन है और ऐसा इसका इसका परफॉर्मा बनेगा, और तुम नहीं उस कैटेगरी से बिलोंग करते तो उसको छोड़ दोगे ना। एक होता एसटी के लिए दे रखा हो, ओबीसी के लिए दे रखा हो, पीडब्ल्यूडी के लिए लिखा रखा हो, फीमेल के लिए लिखा हो, आर्मी कोटा के लिए रखा रखा हो, फ्रीडम फाइटर के लिए लिखा रखा हो, बॉर्डर एरिया के लोगों के लिए लिख रखा हो, किसी ट्राइबल एरिया के लिए रखा हो, अलग कोटा के अलग इंफॉर्मेशन लिखी होती। जब वो तुम्हारे लिए इंफॉर्मेशन रेलिवेंट नहीं है उसको छोड़ दो, लेकिन जो रेलिवेंट है उसे तो कंप्लीट पढ़ो अच्छे से। तो ब्राउज़र जरूर पढ़ो, ये सबसे बड़ी गलती जो करते हो तुम। दूसरा बच्चे अपने documents कंप्लीट कर लो, सारे डॉक्यूमेंट जो उनको प्रिपेयर कर लो, इनमें कोई लापरवाही, कोई लेजनेस, कोई कोताही मत बचो, ठीक है नहीं। जितने भी स्पेशल सर्टिफिकेट अगर तुम्हारे लिए एप्लीकेबल होते हैं तो तुम उन्हें बनवा लो, चाहे वो एससी का हो, एसटी का हो, ओबीसी का हो, ईडब्ल्यूएस का हो, पीडब्ल्यू का हो, पीडब्ल्यूडी का हो, फ्रीडम फाइटर का हो, चाहे आर्मी पर्सन्स का हो, चाहे आपका ट्राइबल कम्युनिटीज के लिए हो, चाहे क्रिश्चियन कोटा हो, चाहे मुस्लिम माइनॉरिटी कोटा हो, चाहे सिख माइनॉरिटी कोटा हो, चाहे बॉर्डर एरिया कोटा हो, बच्चे किसी भी तरह का कोटा का अगर कोई भी है तो उसे आप बनवा लो। अलग अलग स्टेट में अलग अलग कोटा फॉलो होते हैं तो उन्हें जरूर बना लो। एक बात और याद रखना, अभी तक मैंने जितनी वेबसाइट्स देखी हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट देखे, उनमें यह बोला गया कि आपका जो जितने भी ये सर्टिफिकेट बनवा रहे हो ये पुराने नहीं होने चाहिए, एटलीस्ट कम से कम एक अप्रैल से तो पहले के बने हो, मतलब अप्रैल के बाद बनाए गए हो, एक अप्रैल से बाद बने हो, एक अप्रैल के पुराने तो बिल्कुल नहीं चलेंगे। तो एटलीस्ट एक अप्रैल के बाद बने हो, मिनिमम मान के चलो छह महीने के आसपास, ठीक है ना। तो एक अप्रैल के बाद बने होने चाहिए बच्चे, इससे पुराने सर्टिफिकेट नहीं होने चाहिए, ठीक है नहीं। आप अपनी अगर जिस स्टेट से बिलोंग करें उसका ब्राउजर डाउनलोड कर लें, उसमें दे रखा है, ज्यादातर एक अप्रैल ही दिया हुआ है जितना मैंने पढ़ा सा। गैप सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट, खास करके ये बच्चे उनके लिए जो ड्रॉपर बच्चे हैं उन चीजों को खास ध्यान रखें। अगर आपका गैप है तो गैप सर्टिफिकेट जरूर बनवा लो, करेक्टर सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हो साहब, इन दोनों को आप प्रिपेयर रखो साहब। तो जितने भी सर्टिफिकेट है इनको जरूर ध्यान रखो। कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए बच्चे, इसके लिए बहुत बार वीडियो बनाई है, बहुत सारे शॉर्ट्स बना के मैंने डाल रखे हैं, आप चैनल में चले जाओ वहां मिल जाएंगे नीट के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है। हर स्टेट के मैंने अलग अलग भी बना रखे हैं साहब, ठीक। इसके अलावा बच्चे सारे ओरिजिनल documents रेडी रखो, ठीक है नहीं, सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रेडी रखो और उनकी कम से कम तीन सेट फोटोकॉपी रखो। जो फोटो आपने नीट के एप्लीकेशन फॉर्म में लग, लगाई है उसी फोटो की कम से कम आठ दस कॉपी करा लो, मिनिमम आठ दस कॉपी करा लो, ठीक है साहब। इसके अलावा आप जब रजिस्टर करें तो जो मोबाइल नंबर और ईमेल आपने एनटीए की वेबसाइट पर डाला है कोशिश करें वही डालें। ये रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपका होना चाहिए। और जब भी रजिस्ट्रेशन करें तो आप अपना एप्लीकेशन नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी आएगा, कई बार स्टेट का काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन नंबर अलग आता है, और उसका पासवर्ड सेव करके रखें अपने गूगल नोट पे या व्हाट्सएप पे, कहीं पे भी उसे लिख के रखें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत दिनों बाद तक भी आपके काम आएगा। तो रजिस्टर्ड मोबाइल, आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ईमेल अपना डालें, गलती से भी किसी और का मत डालें साहब, ठीक है नहीं। और ये एक्टिव होने चाहिए दोनों। और दूसरी बात, जो भी आप पासवर्ड और जो एप्लीकेशन नंबर है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, ठीक है, जो लॉगिन करोगे जिससे, उसे भी संभाल के रखें, ठीक साहब। और दूसरी बात, फीस, जब आप रजिस्ट्रेशन फीस या सिक्योरिटी फीस देते हैं साहब, इनको जब भी डिपॉजिट करें कोशिश करें आपका वो वो जो अकाउंट नंबर वो आपका होना चाहिए। अगर आपका नहीं तो आपके किसी फैमिली मेंबर जैसे कि पिताजी का हो या भाई का हो, ठीक, उन्हीं का इस्तेमाल करें। किसी भी कैफे या किसी भी अननोन पर्सन का कोशिश करें ना करें, क्योंकि अगर ये सिक्योरिटी मनी वापस आती है तो उसी अकाउंट में आएगी जिससे आपने ये सिक्योरिटी मनी कटवाई है। तो इन चीजों का जरूर ध्यान रखना मुन्ना, ठीक।
एक बात बच्चे और ध्यान रखना साहब कि कभी भी कोई नोटिफिकेशन आता है वेबसाइट के ऊपर आए साहब, जनरली वेबसाइट पे नोटिफिकेशन आता है, या आपके ईमेल आईडी पे मेल आता है, या कोई मोबाइल पे मैसेज आता है, इन्हें बिल्कुल इग्नोर ना करें। आप इसको ध्यान से देखें साहब, उसमें क्या इंफॉर्मेशन दे रखी। अगर आपको इंफॉर्मेशन नहीं समझ आती तो किसी से पूछ लें, या फिर आप मुझे भी मैसेज कर सकते हैं या कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इन चीजों को तो बिल्कुल इग्नोर ना करें, खास करके काउंसलिंग अथॉरिटी से आने वाला। बाकी तो बहुत सारे आते होंगे आपको कि आइए एडमिशन करा देते हैं, आपको फॉरेन ले चलते हैं, एम आप रसिया चलिए, आप यूक्रेन चलिए, आप चाइना चलिए, वहां पे बस ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा होता है, कहीं और होता ही नहीं। तो वो सब बहकी बहकी बातें वो लोग करते हैं, ठीक है। Don't leave anything for last day. बच्चे कुछ भी लास्ट दिन के लिए ना छोड़ें। कई बार हम सोचते हैं लास्ट दिन रजिस्ट्रेशन कर देंगे, लास्ट दिन चॉइस फिलिंग कर देंगे, लास्ट दिन ये कर देंगे। कई बार सारी वेबसाइट गवर्नमेंट की कई बार क्रैश हो जाती, तुम करोगे चलेंगे नहीं वेबसाइट, ऐसा होगा। लास्ट टाइम पे करने के पता लगा हो ही नहीं रहा सर, हो नहीं रहा सर, पेमेंट कर रहा हूं पेमेंट हो नहीं रही सर, पेमेंट कट गई लेकिन फिर भी वहां पे दिखा रहा पेंडिंग पेमेंट। तो इसे लास्ट दिन के लिए कुछ ना छोड़ें, पहले ही कर लें। गवर्नमेंट वेबसाइट कभी भी धोखा दे सकती, इसलिए कभी लास्ट डे के लिए कुछ ना छोड़ें। डोंट panic, पेशेंस रखें बच्चे। ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर होता है, जटिल प्रोसीजर होता है। ये बिल्कुल प्रोसीजर वैसा ही जैसा तुम बैंक में जाकर इरिटेट हो जाते हो, बैंक में काम कराने जाते हो, पता लगा पूरा दिन निकल गया। तो ये काउंसलिंग कराना अपने आप में थोड़ा इरिटेटिंग हो जाता है, थोड़ा सा पेशेंस रखें, जो बोला जा रहा है उसे प्रॉपरली फॉलो करें, जो भी आप काउंसलिंग अथॉरिटी आपसे बोल रही है उसे फॉलो करें, इधर की चीजों के चक्कर में ना पड़े, यही आपके लिए फायदेमंद होगा। और कोई भी डाउट होता इसके रिगार्डिंग तो कमेंट जरूर करना। ये कुछ बातें बार-बार आ रही थी बच्चों के थ्रू, तो इसलिए मैंने जरूरी समझा, तो मैंने इस पर एक वीडियो बनाई सा। अगर आप इस साल 2025 की neet 2025 की तैयारी कर रहे हो बच्चों, neet 2025 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, तो जज्बा 2.0 2 सितंबर से शुरू हो रहा है। इसमें नीट ड्रॉपर के बच्चों को प्रॉपरली पढ़ाया जाएगा, एक एक चीज, एक एक चीज का ध्यान रखा जाएगा, प्रॉपरली टीपी भी मिलेगी, प्रॉपर टेस्ट होंगे और आपको पूरी एक टीम पढ़ाएगी। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी सभी के अलग अलग टीचर आपको एक एक चीज अच्छे से पढ़ाएंगे साहब, ठीक है नहीं। इनकी क्लासेस, इनके सब कुछ आप अड्डा की ऐप से, ऐप अड्डा की ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उस पर सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप इस पर डिस्काउंट चाहते हैं तो आप एक कोड यूज करिएगा बच्चे, जस्सी। आप जस्सी कोड यूज कर लीजिएगा बच्चे, जस्सी कोड यूज करेंगे बच्चे 40% तक आपको ऑफ मिल जाएगा। और ये जो बैच है आपको लगभग एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में पड़ जाएगा साहब, ठीक है नहीं। तो आप इस कोड का यूज करके आप जज्बा 2.0 परचेज कर सकते हो और अपनी पढ़ाई को और ज्यादा धार दे सकते हैं, तेज कर सकते हैं। और अब समय बीत रहा है, अब और लेट मत करो। अगर तुम्हें पढ़ाई करनी है, चाहे ये जज्बा बैच ले लो, चाहे कोई सा भी बैच ले लो, लेकिन अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दो। अब और देर मत करो, क्योंकि इससे लेट होगा तो पढ़ाई तुम्हारी और खराब हो जाएगी। पढ़ते रहो, मुस्कुराते रहो, कोई भी दिक्कत होगी कमेंट करना। थैंक यू, जय हिंद।